बाबा जी ने लाखो की संख्या में एहमदाबाद पहुची संगत को अपने दर्शनों वे सत्संग से निहाल किया जी हाँ, आज यानि 13 अक्टूबर दिन रविवार को एहमदाबाद में आयोजित सत्संग कारिक्रम में राधा स्वामी सत्संग ब्यास के प्रमुख बाबा गुरिंदर सिंग धिलो जी ने संगत को अपना शिर्वाद बक्षा और गहन आध्यात्मिंग फिशेयों पर प्रकाश डाला हजूर महराज भी बाबाजी के साथ मंच पर विराजमान थे और यह द्रिश्य काफी अद्बुद था बाबा जी आध सुभा नो बचकर बीस मिनिट पर मंच पर पधारे और जब वे मंच पर आए तो एक अत्यंत ही मधुर और प्यारा शबद संगत की कानों में गूँज रहा था बाबा जी ने मंच पर आते ही सबसे पहले गद्धी को माथा डेका उसके बाद हजूर जी ने भी गद्धी को प्रणाम किया बाबा जी ने संगत पर अपनी द्रिश्टी डालते हुए सत्संग की शुरुवात की आज उन्होंने लगबग एक घंटा दस मिनिट तक सत्संग फरमाया जिसमें उन्होंने सरल और सहज भाशा में गहरे आध्यात्मे ग्यान को समझाया उन्होंने जिस सरलता और खुले दिल से विशेयों को साजा किया वैसंगत के दिलों को चुग गया बाबाजी ने हजूर स्वामी जी महाराज के शबद जग में घोर अंधेरा भारी तन में तम का भंडारा की तर्च पर आज का सत्संग फरमाया और यह बताया कि यह एक चेतावनी शबद है यह शबद हमें जीवन की वास्तविक्ता और अज्यानता से बाहर निकलने का मार्ग दिखाता है बाबाजी ने समझाया कि माया और मन की ताकते हमें हमारे असली स्वरूप से दूर कर देती हैं उन्होंने उधारन देते हुए कहा कि हम बाहर के प्रकाश के होते हुए भी कई बार ठोकर खा बैठते हैं इसका कारण यह है कि हमारा मन माया के परदे में फसा हुआ है और हमें इस अंधेरे से बाहर निकलने के लिए गुरू के मार्गदर्शन की आवश्यक्ता होती है उन्होंने इस बात को और स्पष्ट करते हुए कहा कि आत्मा और प्रमात्मा दोनों हमारे अंदर ही हैं फिर भी हम उनसे दूर क्यूं है इसका कारण है मन के उपर पड़ा हुआ परदा जिसे हम गुरू की गुर्पा से हटा सकते हैं बाबाजी ने सेवा के महत्वा पर भी विस्तरत्चर्चा की उन्होंने कहा कि सच्ची सेवा वह है जो हमारे मन को जुकाती है और जब मन जुकता है तभी आत्मा की शुद्धी होती है बाहरी सेवा को उन्होंने केवल एक साधन बताया जिसके द्वारा हमारा मन विनम्र और समर्पित बनता है उन्होंने सपश्ट किया कि सेवा का सच्चा अर्थ मालिक की सेवा गरना है और यह सेवा तब तक सच्ची नहीं हो सकती जब तक हम इसे पूरी निष्ठा और परता सिखाने के लिए होती है, लेकिन स्री सेवा भजन बंदगी में है, नाम की कमाई में है, उन्होने यह भी समझाया कि मनुष्ये को सेवा का प्रतीक बनाना, बिल्ला लगाना सिर्फ भारे दिखावा नहीं होना चाहिए, सच्ची सेवा तब होती है जब मन पूरी तरह से समर्पित होता है बाबा जी ने सत्संग के महत्व पर बल देते हुए कहा कि सत्संग वह जगह है जहां सिर्फ एक परमात्मा की चर्चा होती है यहां किसी प्रकार की निंदा चुगली या अनवाश्यक चर्चा की कोई जगह नहीं होती उन्होंने कहा कि सत्संग एक ऐसा स्थान है जहां मनुश्य आत्म ज्यान प्राप्त करता है और अपने जीवन का सही मार्ग ढूड़ता है दर्शन के विशय में बाबा जी ने कहा कि सच्चे दर्शन वही हैं जो अंदर से होते हैं भारी दर्शन केवल टीवी देख रहा होता है तो वह इसकदर मगन हो जाता है कि आसपास की आवाजें उसे सुनाई ही नहीं देती उसी प्रकार जब हम अपने अंदर ज्हांक कर परमात्मा के सच्चे दर्शन कर लेंगे तो हमारा मन भी एकाग्र हो जाएगा और कोई भी बाहरी चीज हमें विचलित नहीं कर पाएगी बाबा जी ने आधुनी की यूग में इंटरनेट और बाहरी ज्यान के प्रभाव के बारे में भी विस्तार से समझाया उन्होंने कहा कि आज के समय में एक बटन दबाते ही हमें हर प्रकार का ज्यान प्राप्त हो जाता है परन्तु यह भारी ज्यान हमें सिर्फ और सिर्फ ब्रहमित करता है सच्चा ज्यान वह है जो हमें आत्मा की सच्चाई से मिलाता है और अंदर के मंडलों में ले जाता है बाबा जी ने यह भी कहा कि असली गुरू वह होता है जो हमें एक ज्ञानता के अंधगार से ग्यान के प्रकाश की और ले जाए उन्होंने स्पष्ट किया कि बिना आत्म ज्ञान के बाहरी ग्यान केवल भ्रम और उल्जन पैदा करता है असली ग्यान वह है जो हमें हमारे भीतर की सच्चाई से जोड़ता है और यही हमें असली शान्ती और मुक्ति की और ले जाता है बाबा जी ने गुरू की भूमी का पर भी गहराई से बात की उन्होंने कहा कि गुरू वह है जो अंधगार से प्रकाश की और ले जाता है बाबा जी ने स्वष्ट किया कि सच्ची सीख शरीर से नहीं बलकि आतमिक स्तर पर होती है उन्होंने यह भी बताया कि मनुश्य को इस मार्ग पर चलने के लिए गुरू का मार्ग दर्शन होना अती आवश्यक है बिना गुरू के सही मार्ग पर चलना असंभव है क्योंकि गुरु ही वह सच्चा मार्गदर्शन है जो हमें परमात्मा तक पहुँचने वाले सच की रहा दिखाता है बाबा जी का यह सत्संग बहुत ही गहन और ज्ञानवर्थक था जिसमें उन्होंने सरलता से गहरे आध्यात्मी गरहसे उपर परकाश चाला उन्होंने हमें सिखाया कि असली भक्ती और सेवा मन के जुकने में हैं ना कि केवल बाहरी दिखावे में ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमने एक बिल्ला पहन लिया और जी बन गए हम सेवादार असली सेवा तब होती है जब हम मन से विन्नम रहों, मन से जुक जाएं और अपने आपको गुरू के समर्पित करतें उन्होंने सच्चे सत्संग और दर्शनों का महत्व बताया और समझाया कि सच्चा ग्यान वही है जो आत्मा की सच्चाई से सत्यता से जोड़ता है पर मात्मा तक पहुचने का मार्ग दिखाता है इस सत्संग ने संगत को अपने जीवन के बारे में सोचने और आत्म मन्थन करने का एक सुंदर अवसर प्रदान किया बाबा जी की बातें हर व्यक्ति की दिल को छूने वाली थी और उन्होंने जीवन के प्रती एक नई दिर्ष्टी प्रदान की उनकी वानी में प्रेम, करुणा और सच्चाई की मिठास थी जो संगत को सच्चाई और प्रेम की और प्रेरित करती रही आज की यह वीडियो आपको कैसी लगी अपनी राय हमें कमेंट बुक्स में जरूर बताईएगा फिलाल के लिए बस इतना ही एक बर फिर से लोटेंगे एक नई अपडेट के साथ तब तक के लिए राधा स्वामी जी